हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? चलिए बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। और ये हमारा Forms Of Poetry का वीडियो होने वाला है, जिसमें हम बात कर रहे थे Sonnet के बारे में। एक वीडियो ऑलरेडी पहले बन चुका है और ये आपकी सेकंड क्लास है। जिन लोगों ने फर्स्ट क्लास नहीं देखी हो वो फर्स्ट क्लास एक बार देख लीजिएगा, है ना। अगर आप इस कोर्स में देख रहे हैं तो आपको फर्स्ट में मिल गया होगा, और अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। ये आपके कोर्स के अंदर है Forms Of Poetry। एक पोइट्री जो होती है उसमें कई सारी फॉर्म्स होती है, जिसमें सबसे पहले होता है Sonnet. तो इसके बारे में हम पूरे चर्चा करेंगे। Sonnet के बारे में हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पहले वाले वीडियो में। तो हमने पहले क्या पढ़ लिया था, हमने ये पढ़ा था कि Sonnet क्या होता है। एक चौदह लाइन की पोएम होती है, इसमें शुरू की आठ लाइनें जिनको ऑक्टेव कहा जाता है और अगली छह लाइनें जिनको सेस्टेट कहा जाता है। शुरू की आठ लाइनों में प्रॉब्लम्स के बारे में बात की जाती है, अगली छह लाइन में उन उस प्रॉब्लम की समस्या के, उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में बात की जाती है, ठीक है। और जो फर्स्ट की जो आठ लाइनें होती है जिसमें प्रॉब्लम के बारे में बात की जाती है उसे, अ, प्रोपोजिशन कहा जाता है, और जो अगली छह लाइन होती है उसे वोल्टा कहा जाता है। इसमें जो राइमिंग स्कीम होती है वो, अ, मैं आपको बता देता हूँ, देखिए कौन सी होती है। राइमिंग स्कीम का मतलब पहले आपको समझा देता हूँ कि यहाँ पर ये जो पोएम है इसमें जैसे सून, पावर्स, अवर्स, बून, तो सून से बून मिल रहा है मतलब ए ए, और पावर्स से अवर्स मिल रहा है मतलब कि यहाँ से देखिए, यहाँ से शुरू करेंगे तो ये ए हो जाएगा, फिर ये पावर्स बी हो जाएगा, फिर ये अवर्स पावर्स के जैसा है तो सी हो जाएगा, और ये बून सून के जैसा है तो बी हो जाएगा। तो इस तरीके से A B, sorry sorry C नहीं होगा, ये सून और पावर्स ए बी और ये पावर्स अवर्स के जैसा है तो बी हो जाएगा, और ये आपका यहाँ से सून ए हो जाएगा। तो ये आपकी ए बी बी ए, ये आपकी राइमिंग स्कीम बनेगी। तो A B B A, A B B A शुरू की आठ लाइनें, फिर अगली छह लाइनों में C D C D C D, इस तरीके से बनेगी, ठीक है। इसके बाद में हमने आगे डिस्कस किया था कि जो Sonnet होता है ये Sonnet कितने टाइप का होता है। तो सबसे पहले हमने चर्चा करी थी कि Sonnet में अ, दो Sonnet, जैसा कि पहला इटालियन Sonnet जिसके बारे में हमने पूरा डिस्कस किया था कि इटालियन Sonnet को पेट्रार्कन Sonnet के नाम से भी जाना जाता है, और दूसरा Sonnet जिसके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं उसका नाम है इंग्लिश Sonnet। तो ये जो पेट्रार्कन Sonnet है इसके बारे में हम पहले चर्चा कर चुके हैं, ठीक है। आज हम बात करेंगे इंग्लिश Sonnet के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। अब देखिए ये जो, अ, इंग्लिश Sonnet होता है आपका, इंग्लिश Sonnet, तो the English poet Thomas Watt introduce the sonnet to the English language in the sixteen century. सबसे पहले ये जो Sonnet था ये किस में लिखा गया था, इसका पहले नाम था इटालियन Sonnet, है ना। तो ये पहले इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं लिखा हुआ था, लेकिन जो इंग्लिश पोइट थे जिनका नाम था थॉमस वाट, इन्होंने इसको जो है इंट्रोड्यूस किया था किसमें, इंग्लिश में। कब किया था, सिक्सटीन्थ सेंचुरी में, बराबर। By translating the works of Petrarch from Italian. तो ये जो पेट्रार्क था, पेट्रार्कन Sonnet जिसको हम बोलते हैं, है ना, जिसको हम इटालियन Sonnet भी बोलते हैं, तो इसको किस में ट्रांसलेट किया गया, इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया, इसलिए इसका नाम क्या पड़ गया, इंग्लिश Sonnet, ठीक है।
Watts contemporary, uh, contemporary the Earl of Surrey. देखिए एक और व्यक्ति था जिसका नाम था द अर्ल ऑफ सरी, है ना। तो the Earl of Surrey then made innovation to the form by introducing a new structure and rhyme scheme. इसके बाद में फिर एक और व्यक्ति आया जिसका नाम था द अर्ल ऑफ सरी। इन्होंने फिर इसमें और चेंज किया, है ना, इसकी राइमिंग स्कीम में और चेंज किया, which became the defining characteristics of the English sonnet. The 14 lines are all written in iambic pentameter and are taken by the 3 quatrains और 4 lines followed by a 2 lines couplet. अब उसके बाद में फिर एक और नाम आया द अर्ल ऑफ सरी। अब इन्होंने इसको किस में लिखा, इन्होंने इसको लिखा आयम्बिक पेंटामीटर में। अब आप बोलेंगे सर ये आयम्बिक पेंटामीटर क्या होता है? तो आयम्बिक पेंटामीटर एक Forms of Poetry है जिसको हम फिर अलग से डिस्कस करेंगे। अभी मैं आपको शॉर्ट्स में बत-, शॉर्ट में थोड़ा सा बता देता हूँ। आयम्बिक पेंटामीटर, आयम्ब मतलब कि जिसमें जो, अ, जैसे मैंने आपको एक बार बताया था, अगर पोएम में आपने पढ़ा हो तो सिलेबल के बारे में हमने बात करी थी, जिसमें पहला सिलेबल जो कि अनस्ट्रेस्ड होता है और दूसरा सिलेबल जो कि स्ट्रेस्ड होता है, तो ये होता है आयम, ठीक है। और पेंटामीटर जिसमें इस तरीके से 5 फीट होते हैं, मतलब 10 सिलेबल होते हैं, 2 सिलेबल का मिलकर एक सिलेबल बनता है, 2 सिलेबल का मिलकर एक फीट बनता है, तो इस तरीके से 5 फीट होते हैं, तो 5 फीट कहलाते हैं पेंटामीटर। और ये जो दो यहाँ पर देखिए 2 सिलेबल है, जिसमें पहला अनस्ट्रेस्ड है जिसपे स्ट्रेस नहीं पड़ता है और दूसरा स्ट्रेस्ड है, ये सब हम बाद में चर्चा करेंगे, तो ये आयम कहलाता है। तो उन्होंने इसको किसमें लिखना शुरू किया, आयम्बिक पेंटामीटर में। अब इन्होंने इसमें क्या करा कि पहले जैसे आपने देखा था कि 8 लाइन थी पहले, फिर उसके बाद में 6 लाइन थी, तो 8 और 6 14 लाइन हो रही थी, ठीक है, 14 लाइन। तो यहाँ पर इन्होंने क्या करा कि इसको इस तरीके से बांटा कि पहले 4 लाइन, फिर 4 लाइन, कितनी हो गई 8, उसके बाद फिर से 4 लाइन और फिर आखिरी में रख दी 2 लाइन, ठीक है। और ये जो आखिरी में 2 लाइन जो बची है ना, जैसे इसका जो इसकी राइमिंग स्कीम किस तरीके से हो गई, फिर इसकी राइमिंग स्कीम ऐसे हो गई कि भैया A B A B C D C D E F E F. बोले सर क्या ए बी सी डी पढ़ा रहे हो क्या, अब क्या करें, यही तो है, अंग्रेजी में होते ही 26 वर्ड है, उसके अलावा आएगा क्या, हमने हिंदी जैसे थोड़ी क्या बन, बनाते जाते बैठे बैठे इतने बना देते पूछो ही मत, है ना। तो यहाँ पर देखिए ये 4 और ये 4 8 और ये 4 12 और ये 2, तो ये जो आखिरी में 2 लाइन बची इसको बोला जाता है कपलेट। क्या बोला जाता है, कपलेट, ठीक है। तो ये इसका नाम था इंग्लिश इंग्लिश, अ, Sonnet इसको बोला जाता था। तो ये आप नाम याद रखना कि इसको किसने इंट्रोड्यूस किया था, थॉमस वॉट ने। और इसमें चेंज जो है वो किसने किया फिर, द अर्ल ऑफ सरी। उन्होंने इसको क्या कर दिया, उन्होंने इसको यहाँ पर देखिए, the 14 lines are all written in iambic pentameter and are taken by 3 quatrains. Quatrains का मतलब यहाँ पर क्या होता है, first quatrain, second quatrain, third quatrain, ये थ्री, थ्री क्वाट्रेन्स बन गए यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से ये आपकी 4 और 4 8 और 4 12 लाइन यहाँ पर हो गई और 2 वहां पर लाइन और हो गई जिसको क्या बोला गया, कपलेट बोला गया, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं, इसके बाद यहां से आगे बढ़ाएंगे गाड़ी। In the English sonnet the turn typically occurs in the third quatrain, but William Shakespeare, अब फिर एक नई एंट्री हुई भैया, किसकी एंट्री हुई अब, अब विलियम शेक्सपियर की। बोले एक दो मिनट रुको भैया, रुको जरा, आ रहा हूं मैं एक मिनट, है ना। अब उनकी एंट्री हुई तो उन्होंने यहां पर क्या किया, उन्होंने और कुछ चेंज किए, ब्रोक फ्रॉम दिस रूल। क्या समझे भैया, ये जो आपने बनाया ना अभी 4 4 4 2, तोड़ दो इसको, दूसरा बनाएंगे अभी, हैं, क्योंकि मैं ही लिखने वाला हूँ 154 Sonnet और इसी फॉर्म में लिखेंगे, ठीक है। अभी फेमस नहीं है क्या आपका, है, फेमस कर देंगे, ठीक है। 154 Sonnet लिखेंगे ना अभी, ऐसा फेमस हो जाएगा पूछो ही मत, ठीक है। तो ये फेमस किसने किया था, विलियम शेक्सपियर ने। इन्होंने कैसे फेमस किया था इसको, इस, इस वाले Sonnet को, क्या नाम था इसका, इंग्लिश Sonnet, जिसका नाम बाद में क्या पड़ गया भैया, शेक्सपियरियन Sonnet, ठीक है, ये नाम इसका पड़ गया। तो उन्होंने इस रूल को तोड़ दिया, frequently situa-, situating the turn in the final couplet of his sonnet. In fact, Shakespeare quickly became the English sonnet most venerated. यहाँ पर वेनरेट का मतलब क्या होता है, वेनरेट का मतलब होता है एक तरह से, जैसे आपने एक सेंटेंस सुना होगा कि snakes are venerated in India, snakes are venerated in India, सांप जो होते हैं, यहाँ पर आर वेनरेटेड आया, ये एक पैसिव वॉइस है, मतलब सांप अगर पूजते तो मैं वेनरेट लिख देता कि सांप पूजते हैं इंडिया में, सांप नहीं पूजते हैं, सांप को पूजते हैं, तो इसलिए ऐसे केस में मुझे पैसिव वॉइस का यूज़ करना पड़ा। तो snakes are venerated in India, Bharat में जो सांप होते हैं उनको पूजा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर वेनरेट का मतलब होता है पूजना, ठीक है। प्रैक्टिशनर, तो उनको एक तरह से, अ, मोस्ट वेनरेटेड प्रैक्टिशनर, वो एक तरह से बहुत ही ज़्यादा सम्माननीय, पूछते किसको है भैया, जिसका हम सम्मान करते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा इसमें सम्माननीय हो गए। And the English sonnet is often referred to as the Shakespearean sonnet. उसके बाद में जो इंग्लिश Sonnet था <clears throat> वो किस नाम से जाना जाने लगा भैया, ये वो शेक्सपियरियन Sonnet के नाम से जाना जाने लगा। As a result the English sonnet is something also referred to as the Elizabethan sonnet. और उसी को चूंकि उस समय एलिजाबेथन एज था तो उसको एलिजाबेथन एज, अ, एलिजाबेथन, अ, Sonnet के नाम से भी जाना जाने लगा। बोलो, तो इतना इतना आपको समझ में आया होगा।
ठीक है, तो दो तरह के Sonnet हो गए आपके। एक पहला कौन सा हो गया भैया, पहला आपका जो हमने पढ़ा था पेट्रार्कन Sonnet, इटालियन Sonnet. फिर दूसरा उसको इंग्लिश में कन्वर्ट किया, है ना, इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था वो नाम भी मैंने आपको बता दिया, थॉमस what. और फिर the earl of सरी, उन्होंने इसमें थोड़ा और चेंज करा। और फिर उन्होंने जब चेंज करा तो फिर कौन आए, शेक्सपियर, शेक्सपियर आए। फिर उन्होंने बोला एक दो मिनट रुको, अब करेंगे और चेंज, ठीक है। तो इस तरीके से इसका नाम जो पड़ गया वो क्या पड़ गया भैया, शेक्सपियन Sonnet और एलिजाबेथन Sonnet. चलिए आगे बात करते हैं, फिर क्या हुआ उसके बाद। अब देखिए ये जो शेक्सपियन Sonnet था इसका फॉर्म कुछ इस तरीके से होता था। कैसे, ए बी ए बी, इसके बाद में सी डी सी डी। देखो आप इसको करके भी देख सकते हैं, डे टेम्परेट मे डेट। तो ये डे किससे मिल रहा है, ये डे मे से मिल रहा है, ये टेम्परेट डेट से मिल रहा है। तो इस तरीके से ए बी ए बी, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि भैया इसकी राइमिंग स्कीम ऐसे चलेगी, ए बी ए बी, फिर इसके बाद में सी डी सी डी, इसके बाद में ई एफ ई एफ और इसके बाद में जी जी। अब शेक्सपियर ने क्या किया कि पहले इसका सिस्टम ऐसा हुआ करता था कि शुरू के आठ लाइन में जो है समस्या रहेगी, नौवीं लाइन से उस समस्या के समाधान के बारे में बात करेंगे। लेकिन इनके क्या होता था कि इनके समय में बारह लाइन तक समस्या के बारे में बात की जाती थी, चलती रहती थी, बोले रुक जाओ अभी समस्या के बारे में बात करेंगे। आखिरी की जो दो लाइनें होती थी, जो कपलेट होता था, उसमें उस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन के बारे में बात होती थी, ठीक है। ये इस समय में होता था शेक्सपियन Sonnet में, तो ये आप याद रखिएगा, ठीक है। <clears throat> अब इसके बाद क्या हुआ भैया, इसके बाद और देखते हैं। इसके बाद में आ गया भैया मॉडर्न Sonnet. अब ये दो Sonnet हो गए जो कि सबसे ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। इनका नाम है आप, आप याद रखिएगा, इटालियन Sonnet जिसको पेट्रार्कन Sonnet बोला जाता है, फिर इंग्लिश Sonnet जिसको शेक्सपियन Sonnet या एलिजाबेथन Sonnet बोला जाता है। और यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है कि कौन से Sonnet को क्या कहा जाता है, ठीक है। और फिर वो नाम याद रखना कि कौन सा Sonnet कौन लेके आया था, और शेक्सपियन Sonnet को शेक्सपियन Sonnet क्यों कहा जाता है, है ना, पेट उसको इटालियन को पेट्रार्कन क्यों कहा जाता है, है ना। तो ये सब चीज़ें आप याद रखिएगा। इसके बाद में फिर आता है मॉडर्न Sonnet. अब बात आती है in the twentieth century poets like Edna Saint Vincent Millay, Robert Lowell and W H Auden. अब कुछ और कवि आए, continued to use and evolve the forms of the sonnet by creating their own variation. अब जनरली क्या होता है, जैसे कोई भी चीज़ बनती है, है ना, जैसे मान लो पान आप खाते हैं, बोले खाई के पान बना बनारस वाला, ठीक है, बनारस वाला आपने पान खाया। अब उस पान में धीरे धीरे भैया इनोवेशन हुआ, बोले कि अपन वो वाला पान लाएँगे, फायर पान। बोले फायर पान, अरे रुको मैं बताते हैं, उसमें कुछ नहीं करना है, अंदर फायर डाल देंगे फिर आप खाना उसको। फायर पान मुंह नहीं जलेगा, अरे कैसे जल जाएगा, इधर आओ। फिर आपने देखा ना वो दबाओ। तो ये, ये क्या है? बोले ये इसमें नया इनोवेशन है, समझ गए। जैसे आजकल आप यूट्यूब पे देखते होंगे ये जो खाने वाने की चीज़ें हैं, बोले भैया इसमें क्या मिला रहे हो? बोले कुछ नहीं, इसमें हम फेविकॉल मिलाएंगे। बोले फेविकॉल मिलाओगे चिपकेगा नहीं? अरे कैसे चिपक जाएगा। तो नया नया इनोवेट करता है आदमी, नई नई चीज़ें। तो इन्होंने और उसमें इनोवेशन करते गए वो नया नया, है ना। तो इसमें क्या हुआ कि this modern variation are some are more extreme than the difference between Italian and English sonnet. ये जो इटालियन और इंग्लिश Sonnet जो हम पढ़े थे ना, उससे उसमें और चेंज हुआ। Modern poets have written unrhymed sonnet. अब यहाँ से इन्होंने क्या किया कि भैया आपकी जो राइमिंग चल रही थी ना अभी, बोले A B C D A B C D C C C D E D D F G जो भी, वो नहीं चलेगी, हमारे हिसाब से चलेगी। तो इन्होंने क्या किया, अनराइम्ड स्कीम, बोले कोई राइमिंग नहीं चलेगी, हमारा मन पड़ेगा भैया वैसा चलेगा। अभी जैसे हमारी एक राइमिंग चलती है, है ना, अगर आसमां तक मेरे हाथ जाते तो जाते, तो कदमों में तेरे सितारे झुकाते, ये झुकाते जाते झुकाते, ठीक है, समझ गए। ये राइमिंग है एक तरह से। भैया ज़्यादातर सॉन्ग आप वो फेमस क्यों है, क्योंकि आप कोई सा भी गाना सुनोगे ना तो उसमें एक राइमिंग स्कीम बनती है। कोई सा भी गाना आप उठा लो अभी जो आपके दिल में आ रहा हो, और आप उसमें देखो एक राइमिंग स्कीम बनेगी। समझ गए कि नहीं समझे? ऐसा तो इन्होंने विदाउट राइम, कोई राइम वाइम नहीं रहेगी, हमारा मन पड़ेगा ऐसा चलेगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। <clears throat> अब देखिए फिर क्या आया, फिर आगे आपका इसके बाद में भैया अदर टाइप्स ऑफ Sonnet. एक और, अ, जो Sonnet है ऑक्सीटन Sonnet, ये एक और Sonnet है, इसका नाम भी याद रखिएगा, ये भी एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, है ना। Occitan sonnet is a somewhat obscure romance language. इसमें अब रोमांटिक, रोमांटिक लैंग्वेज का यूज किया जाने लगा, है ना। देखिए स-, सब धीरे धीरे जैसे जैसे समय आगे बढ़ता है चीज़ें नई होती जाती है। तो एक ही ऑक-, जैसे Sonnet के टाइप्स के बारे में अगर आपसे पूछ ले तो ऑक्सीटन Sonnet जो होता है इसमें romance language that was spoken in the parts of Italy, France and Spain. तो जो वहाँ पर जो लैंग्वेज बोली जाती थी, है ना, तो जैसे कि जो इटली में या जो फ्रांस में या जो स्पेन में, ठीक है, तो उस तरीके से इसमें रोमांस, रोमांटिक लैंग्वेज का यूज़ किया जाने लगा। उसके बाद many sonnets were written in Occitan during the thirteen and fourteen century. Thirteen और फोर्टीन सेंचुरी जब आई तो वहाँ पर कई सारी जो, अ, वो सोनेट्स थी वो इसमें लिखी जाने लगी। And this sonnets had their own form, और इनका खुद का एक फॉर्म होता था, और वो which differs from Italian sonnet, जो कि इटालियन Sonnet से अलग होता था, जैसे कि A B B A, A B B A, C D C D C D rhyming scheme इनकी होती थी। इसके बाद एक और स्पेंसीरियन Sonnet, अभी आपने कौन सी पढ़ी, ऑक्सीटन Sonnet, इसके बाद में स्पेंसीरियन Sonnet का नंबर आया। तो सिक्सटीन्थ सेंचुरी, ये सारे नोट्स आपको वीडियो के नीचे मिल जाएंगे, है ना। जैसा कि आपको सारे जितने भी चैप्टर्स आप देख रहे हो नीचे वीडियो मिल रहे हैं ना, तो ये साथ में नीचे मिल जाएंगे, तो आपके पढ़ने में अच्छा रहेगा एग्जाम टाइम पे। इंग्लिश पोइट एडमंड स्पेंसर, अब ये नाम याद रखिएगा, नाम दिख रहा है आपको, एडमंड स्पेंसर। इन्होंने ये सब नाम अपने अपने साथ नाम याद रखिएगा, है ना। इन्होंने स्पेंसीरियन Sonnet, जो कि कब आया, सिक्सटीन सेंचुरी में, जिसको किसने क्रिएट किया था भैया, Edmund Spenser created his own variation. फिर इन्होंने इनका खुद का वेरिएशन लेके आए ये of, of the English sonnet using a rhyming scheme of, इसमें राइमिंग, राइमिंग स्कीम क्या रखी, A B A B, B C B C, C D C D, E E. इसमें भी इन्होंने फिर आखिरी में एक कपलेट रखा। बोलो समझ गए? तो ये दो और हो गए आपके। इसके बाद में फिर आगे अगर बात करें तो अगला जो है वो देखिएगा कर्टल Sonnet. फिर कर्टल Sonnet आया, the English poet, uh, Gerard Manley Hopkins wanted to shrink the traditional English sonnet to precisely three by fourth its usual size. अब इन्होंने इसकी साइज में भी चेंज किया। ये नाम याद रखिएगा, जियार्ड, अ, जियार्ड मैनली हॉपकिंस, ये इनका नाम है, ठीक है। अब इन्होंने क्या चेंज करा, इन्होंने इसको साढ़े दस लाइन की पोएम रख दी बस। अब साढ़े दस लाइन की कैसे देखो आप, इन्होंने क्या करा कि भैया reducing the octave to a six line stanza, जो वो ऑक्टेव था आठ लाइन वाला, तो एक काम करो कि वो जो आठ लाइन वाला था ना उसको आप छह लाइन कर दो। ये कौन सी Sonnet है, कर्टल। कर्टल का मतलब उसको और काट काट के छोटा कर रहे हैं अपन, ठीक है। तो आठ लाइन जो है उसको सिक्स लाइन कर दो और and the and the sestet to a four and half line stanza, और वो जो चार लाइन वो सेस्टेट था ना छह वाला, उसको फोर एंड हाफ में कर दो। तो ये कितना हो गया आपका total, ten and half. The resulting ten and half line poem is known as the curtal sonnet. तो एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आ, आ सकता है कि वो जो ten and half line poem जो है वो कौन सा Sonnet है, तो आप बोलोगे यार Sonnet में तो चौदह लाइन होती है, फिर ये साढ़े दस लाइन कहाँ से आ गई, तो ये साढ़े दस लाइन आ गई यहाँ पर कर्टल Sonnet में। इसके बाद में एक आया वर्ड Sonnet, है ना, ये इतना ज़्यादा पूछा नहीं जाता है लेकिन इसको पढ़ लेते हैं। This modern and more extreme variation the sonnets form came out of the poetic movement of the late twentieth century known as new formalism. तो अगर कभी पूछ ले कि न्यू फॉर्मलिज्म के नाम से कौन सा Sonnet आया, तो याद रखिएगा वर्ड Sonnet, ठीक है। These fourteen word poems contain just one word per line. ये फोर्टीन वर्ड Sonnet था, इसमें वन वर्ड पर लाइन होती थी, एक लाइन में एक वर्ड। बोलो आप, इसी, इसीलिए इसको क्या बोला जाता था, वर्ड Sonnet. बोलो याद रखोगे, चलो बहुत बढ़िया। इसके बाद में अगर आगे बात करें तो और भी है थोड़ा सा, ये आपको दिख तो रहा है ना लिखा हुआ, ये थोड़ा सा हल्का आ गया कलर इसका, है ना। चलो अब नेक्स्ट टाइम ध्यान रखेंगे थोड़ा सा। अब सब्जेक्ट मैटर इन Sonnet देखो, with few exceptions. Subject matter, subject matter क्या करता है? Italian sonnet and early English sonnets are about unrequited love. वो जो इटालियन Sonnet था और वो जो इंग्लिश Sonnet था वो किसके बारे में था? अनरिक्विटेड लव, मतलब वो प्यार के बारे में लिखा जाता था, लव के बारे में लिखा जाता था, है ना, जिसमें शुरू में समस्याएँ आठ लाइन तक, फिर छः लाइन तक उसका समाधान। लेकिन फिर क्या हुआ, then in the seventeen century, जब सेवनटीन सेंचुरी आई तब क्या हुआ कि जॉन डॉन, एक तो जॉन डन, ये नाम याद रखिएगा, बिगेन राइटिंग रिलीजियस Sonnet. इन्होंने कौन सा Sonnet लिखना शुरू किया भैया? रिलीजियस, जॉन डन ने। एंड शॉर्टली देर आफ्टर फिर एक और कौन आए, फिर आए आपके John Milton. John Milton began using the form of everything from satirical poem. और फिर ये जो जॉन मिल्टन थे इन्होंने सैटारिकल पोएम लिखना शुरू कर दी, to more serious poem to soul searching and reflection. तो यहाँ पर जब ये दोनों याद रखना, जॉन डन जो थे इन्होंने किस टाइप की पोएम लिखना शुरू करी, किस टाइप की Sonnet, रिलीजियस Sonnet. और जो जॉन मिल्टन थे इन्होंने सैटारिकल पोएम इसमें लिखना शुरू कर दिया। तो इन्होंने फिर इनके हिसाब से चेंज कर दिया। तो ये फाइनली आपका Sonnet से यहाँ से कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। अब जनरली क्या होता है कि कोई भी चैप्टर आप पढ़ रहे हैं, जैसे ये चैप्टर आपने पढ़ा, अब आप कोई भी क्वेश्चन किसी भी बुक से करें, है ना, हालाँकि बुक्स ज़्यादा अवेलेबल होती नहीं है grade 1 2 की, आप भले सर्च कर लो मार्केट में, उस, उसका रीज़न ये रहता है कि जो एग्ज़ाम हर छः छः महीने में होती है उसकी ढेर सारी किताबें होती है। जैसे आज मान लो आप राइटर हैं, ठीक है, अब आप राइटर हैं तो अगर आपकी किताबों का नंबर ही तीन साल बाद आएगा, जैसे तीन साल बाद कोई लेने आएगा बाज़ार में, तो क्या आप आज किताब लिखेंगे क्या? नहीं लिखेंगे। तो अगर किताब कोई मिलेगी भी सही तो वो ऐसी मिलेगी कि उसमें आपको आपका सिलेबस से रिलेटेड कुछ मिलेगा ही नहीं। समझ गए आप? तो यहाँ से आप पर, पर आपको मैं शानदार पूरा जो भी जो भी है आपके सिलेबस में उसका एक परफेक्ट नोट्स बना के दे रहा हूँ। तो ये पीडीएफ आपके इस वीडियो के नीचे कोर्स में अवेलेबल है, आप वहाँ पे जाइए, इसको देखिए और कहीं से भी कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करिए अगर आपके पास कोई भी चीज़ हो। हालाँकि मैं भी इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आपके अपलोड करूँगा, है ना, लेकिन फिर भी आप कहीं से भी क्वेश्चन होते हैं तो चैप्टर पढ़ने के बाद देखिए करके कि आपसे बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं, ये सबसे खास बात है, ठीक है। चलिए, तो ये फाइनली आपके Sonnet के बारे में कंप्लीट तो हो गया, लेकिन मैं आपको क्या करूँगा कि और भी पोएम्स आपको दस एक पोएम बताऊँगा, ठीक है। और जैसा कि हम लोग पढ़ ही रहे हैं, हमने अभी वो the world is too much with us पढ़ा, वो भी एक तरह से Sonnet ही था, है ना। फिर हमने जो है सॉलिटरी रीपर पढ़ा, वो एक बैलेड था। तो अभी हम पोएम के अंदर भी इन चीज़ों को थोड़ा डिस्कस करेंगे ना कि ये ये Sonnet है, ये इटालियन Sonnet है, इसमें ये राइमिंग स्कीम है, तो आपको और चीज़ें क्लियर होगी, समझ गए ना आप। तो ये आपका फाइनली जो आपके सिलेबस में Sonnet के नाम से था अलग से, तो वो मैंने आपको अलग से पढ़ा दिया, ठीक है। चलिए, अब अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं, जो लोग यूट्यूब, ये वीडियो यूट्यूब पे भी जाएगा, तो जो वर्ग एक और दो वाले हैं तो उनके लिए देखिए आपके लिए वर्ग एक और दो का कंप्लीट कोर्स अवेलेबल है, है ना, ये सिलेबस दोनों में है। तो वो आप Layer 3 Education का ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और Layer 3 Education के ऐप में आप यहाँ पर देखिए स्टोर ऑप्शन में जाइएगा, स्टोर ऑप्शन इस तरीके से मिलेगा आपको, उसमें आपको यहाँ पर कैटेगरी ऑल सिलेक्ट करना है और उसमें आपको यहाँ पे इस तरीके से grade 1 का और ग्रेड 2 का, ये मध्य प्रदेश शिक्षक वर्ग 2 का कंप्लीट कोर्स है, इसमें आपके सभी विषय आ जाएंगे। इसमें आपका इंग्लिश ग्रामर भी रहेगा, लिटरेचर भी रहेगा, पेडागोजी भी रहेगा और वो 25 नंबर का अलग से भी रहेगा। इसी प्रकार से वर्ग 1 वाले अगर आप हैं तो भी आपके सभी विषय उसमें रहेंगे, ठीक है। तो ये कोर्स आप वहाँ पर जाकर बाय now का ऑप्शन करके बाय कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, double nine double seven six five one two eight two, ठीक है। चलिए, तो ये आपका Sonnet कंप्लीट हो गया। फिर हम अगले लेक्चर में मिलते हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.